नमश्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोसों आपको बता दें कि 30 अक्टूबर के शुभ नौ बजिशे जया दोसों यह शमे अंतराल में गरों की बहुती शुभ रिश्थती बनने वाली है जादोसों आपको बता दें कि यहष में शनीवार का दिन होगा अर्थात शनीदेव का दिन होगा और जोति शास्त्र में जिस दिन भी शनीवार के दिन होते हैं वहष में दुर्लब शेयों का निर्मान श्वेंग शनीदेव करते हैं अपने भाकतों के लिए अपने भाकतों क प्रदान करती है और यह शनीवार का शमें आपके लिए बहुती लाबकारी रहने वाले हैं कि दोस्तों यह शमें दुरलब शयों का निर्मान तो होगा शाते शात इन निर्मान में कई बड़ी चुमतकार हैशी होंगे जिन्में आपकारी करेंगे तो दोस्तों आपको यह था कारें आपके रुके हैं उनमें गती हाने वाली है आपके जूंत से श्रबी दुस्तुरह शमापत होंगी और आपको यह श्मीर यहता श्मन नई कारिव की प्राप्त होने को और नई आइडिया श्याप नए नेकारी को करेंगे और उनमें भी बहुत अच्छी शब्लता को प्राप्त करने वाले हैं जा दोस्तों आपको बिताते कि बगवान शंदेव के शिबाशी आपका यह श्मी बहुती लाब अपरत शमय रहने वाले हैं यह श्मी में दोस्तों अ को किन चीजह को लेकर श्राव जाने नहीं होगे कोने श्रीह कार आपके लिए बागी करके कमेंट बोक्स में सचे मन से जाई शंदेव लिखेगा गुरू जीका और बगवान श्र्देव का शदेव वश्तरबात प्राप करेंगा तो दोस्तों जरूर लिखेंगा और आप अगर आप चैनल को भला को पीच अ魔त स्थ्रिभ्राउफ कर और सुद्धानतों के नुशार ही कारी करें आपको बदादें कि आपको वेशाही शफलता इसमें राप्त होगा विद्ध्यार्थियों के लिए भी जो समय होंगे आपको बदा दें कि नोकरी अत्वा इंट्रुव आदी में शफलता की आपके योग बन रही है और इसके प्र आपको शमस्त्रया काहल निकालने का प्रयाश करना चाहिए दोस्तों यह आपके लिए शमे उचेत साबिध होंगी और इसको प्राहत दोस्ते शमें आपके लिए समय आपको बदा दें कि दूस्तों पिछले समय में मिले धूके के वज़ाशे लोगों पर विश्वास फिर स शाबिध होंगे और इसको प्राहत दोस्ते शमें प्रव्प्रेश समय कोई भी कार करने के लिए जो समय होंगे बहुत यह नुकुल समय होगा परिवार के शाथ किसी धार्मी घस्तल में जाने का प्रोग्रेम भी यह बन सकता है तता शानती भी यह में आप महसूर करेंगे क इसे पेरी मित्र के शाथ उपहारों का अधान परदान भी यह में रहे सकता है और इसको प्राहत दोस्तों में किसी परकार का तनाव हावी रहेगा प्रतु यह में अपनी मन स्थिती मजूद बना कर रखें शिगरी परिस्तियां शमान हो जाएंगी शमज़ाओं से घबरान के शाथ संबंद अच्छे बने रहने के विश्य आपको माशिक समधान भी प्राप्त होगा जिन संबंदों को आप गहरा बनाना चाहते हैं उनके प्रति दिखाई हुए निष्टा आपके लिए उप्युक्त रहेगी भाई बेहनों में भी यह में प्यार बढ़ सकता है और अपने उपर लेने के बजाए उन्हें वाटना बेश में आपको सिखना चाहिए क्योंकि दूस्तों की समस्याओं में उलेजने से आपके अपने व्यक्तिकत काम परवाईद होंगे तथा श्वास पर बिनकार नकार्तम कश्वर पढ़ेगा दोस्तों आपको बता दें कि यह इनके वज़े से आशान काम भी आपको मुश्किल लग सकता है खुद पर विश्वास रखकर आपको इसमें आगे बढ़ना चाहिए प्रस्तित कठी नहीं है लेकिन मेहनत और लगने दिखाने की यह में आपको हवेश्रिकता हो सकती है और इसको प्राहन दोस्ते यह में करने में सक्षम रहेंगे आए कि यश्मी नए श्रोध भी बनने वाले हैं इसके साथ दोस्तों कुछ नकारतों के पस्तितियां शामने आशकती है प्रन्तु आप असानी से उन्हें हल करने में भी सक्षम रहेंगे बसरती आपको यश्मी मेहनत करने के आशोगता होंगी चि उचित मारदशन करना बहुत जरूरी होगा लेंदेन करतेश में ध्यान रखें कि कुछ नुक्षान भी अश्मी आपसे हो शकते हैं और इसको प्राह्मत स्वेश्व में आपको बता दें कि दूस्तों काम चाहे जितना भी कठीन क्यों नहों लेकिन उसे पूरा करने का उत्सा आपको श्मी शुफलता दिलाएगा बचों की सिक्षा के छेतर में प्रगती दिखने के वज़र से माता पिता की चिंता भी श्मी कम होने वाली है प्रगती के महत्पुन और भी आपको प्राप्त होंगे आपको बता दें कि उचित समय पर सब काम पूर्ण भी हो जाएंगे नोकरी पेशा लोग इस बात का ध्यान रखें कि आपके दुवरा कियेगे काम का श्रे कोई और भी लेशकता है बहतर होगा कि अपनी गज़ुदियों को किसी के समक्ष जाहिर ना करें दोस्तों ये श्मी आपके वायवशाय के लिए बहतर होगी और इसके पराप दोस्तों ये श्मी आपको कोई नुक्सान होने की समाहना है नोकरी में उक्रिष का वातरण भीश जो अनुकूल बना रहेगा और इसके ब्राहं तो से श्मी आपके के लिए समयंगे आपको बता दे कि दोस्तों ये महत्पून प्रजक्ट भी आपको मिल सकता है जिसके वहसता बनी र व्यक्तियों को परमोशन समंदी कोई खुशगवरी भी यश्मी मिल सकती है इसे दोस्तों आपका मन भी यश्मी परशन रहेगा और शुपांत उस्ते श्मी पिजने समंदी बारी गद्वियों पर ज्यादा ध्यान दे इनकाम का कोई नया शोर्ष बेसमी बन शकता है किसी करम की तो दोस्तों यश्मी वाय के जीवन तथा प्रेम शमंद्ध दोनों में किसी प्रकार की गलत भही में उत्पन हो शकती है विवेक्षे काम लेना तथा नोगों की बातों में ना यह श्मी आपके लिए बैतर होगी तो दोस्तों इन चीजों पर आपको गौर करने के आउस शासिद रहेगा शकातम गुर्जा भी आपके उपर आपके घर के वातरण पर वयादत रहेगी आपको बताते हैं कि पुराने मित्र शेव अचानक मुलाकात भी आपसे हो सकती है जिसे माहल और भी खुश्णुमा बन सकता है और इसके प्राण दोस्तों में आपके लब लाइ में जरूर वईतित करें इसने पारिविटों को खुशी और उत्सा मैसलों होगा इसके प्राण दूस्तों स्वास के लिए बैतर सावित होंगी और इसकी प्रांत से चाह्कर आपके श्वास के लिए आपको बदा दें कि दो स्वास एचे तैराम लेना भी आपके जरूर में दिख सकता है और इसके प्रान दूसरे श्रमें आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि कारे भार के दिखता को जोशी पेरों में दर्द वाफिर सूजन की सिकायद रह सकती है उचीद अराम लें तथा अपना मेडिकल चेक अप यसमें जरूर करवाएं दोस्तों ये आपके श्वास के लिए बैतर होगी तो इन पर ध्यान दें